महराज शरकार ने 2014 को सुगंधित तमाकू बिक्री पर रोक लगा दी थी तो 2018 में पुलि थीन पर रोक लगाई गई पर सरवादिक पुलि थीन की विक्री इन आवायत सुगंधित तमाकू बिक्री करने वाले वेपारियों के दुखानों पर होती नजर आ रही है जिसमें पुद्रपूर शेहर स्थित गठर नालियों में ये कच्रे के तोर पर दिखाई देती हैं और बारिशों की दिनों में नालियों के गंदा पानी सडकों और लोगों के घरों में घुशने लगता है यह रोकने के लिए सरकार कागजी खाना पुर्दी तो जरूर करती है और क्र दोर का रिवाहिक आखिर क्यों नहीं करती यह सारे सवाल यहां के नागरिकों के जहन में हमेशा दस्तक देते रहते हैं एप्रील 2014 से सुगंदी तंबाकु के उपर सरकार ने बयान लगाई क्योंकि तंबाकु जन्नपदार्त खाने से जो शरीर की हानी हो रही इसके लिए उन्होंने बयान लगाई उसके बावजोद भी बड़े पैमाने पे यहां पे तंबाकु तंबाकु मिश्री जो भी है घडले से बेच रहा है अब इसमें यह सवाल पैदा हो रहा कि इसमें साटगाट किसकी है बयान लगने के बावजोद भी मेरे खैल से ऐसा लगता है कि अधिकारी जो बयान लगाने वाली अधिकारी है और बैपरेयों के बीच मिली भगत के वज़े से यह सब गोरक दंदा चालू है तो इसके लेकिन उनका क्या है मालूम नहीं क्या है काला बेरा अपने को कुछ भी मानने लेकिन इस वज़े से हमको बहुत तकलिफ हो रहे सामने जनता जो है यहां खर्रा खाते हैं प्लैस्टिक की पन्नी प्लैस्टिक की पन्नी के उपर भी बयान लगाए उसके प्लैस्टिक की पन्नी चालू है खर्रे के लिए तो इसका कितने तकलिफ हो रहा लोगों को वह लोग खर्रा खाते हैं जग जग ठुकते हैं वह ठुकने से सबसे बड़ी बीमारी फैलती है छोटे बच्चे खेलते रहते पन्नी या पन्नी कहीं पर भी फेग देते पन्नी के कारण जनवर उसको खा जाती है जनवर की तबेत खराब हो जाती है पन्नी अगर नाली में गया तो इसका जिम्मेदार कोन है अब यह सरकार को मैं बताना चाहता हूँ कि आप उसके उपर कड़क कारवाई करें जहापर भी पन्नी मिले तो उसको जादा से जादा एक तो बंदी कर दो, जहां पर हैं सुगंदी तंबाकु मिलता है और इमानदारी से बोढ़ रहा है, क्योंकि 14 में बंदी हो गई, अभी तक चाल हुए, तो इसका इमानदारी में कोई अनिय मतलब नहीं है इमानदारी का, अगर आप सही तरीके से अगर काम करते हैं, तो यह धंदा सुगंधित नबाकू बिक्री करने वाले परव सरकार कठोर कर्रेवाही कर नागरिकों के स्वास्ते को बचाने का काम करे। आने ता चंदरपूर जिला वासी पहले ही बढ़ते प्रदूशन की चपेट में नजर आ रहे हैं। चंदरपूर शहर मान अगर पालिका की ओर से चंदरपूर शहर में स्वच्चता अभियान सिर्फ, होडिंग्स और बैनर पर दिखाई देते हैं। इस तरीके का आरोप चंदरपूर शहर के प्रभाग क्रमाग 9 के पारशत सकीन अनसारी ने चंदरपूर शहर मनपा पर आरोप किया है। अगर देखना है तो हर नाली में जाए नाली किस तरह से चोकप होके हैं और कच्रों का ढेर किस तरह से पड़ा हुआ है। इस तरह से में में रोट को सच्चा कर देने से सच्चता अभियान नहीं चलता है। और यह लोग सच्चता अभियान की धजिया उड़ा रहे हैं और यह श्रीप में सत्ता पक्स में हूँ इसलिए नहीं इनके सत्ता पक्स वाले भी इस तरह से चिलाते हैं। तो गरीबों को तंग करने का जरिया है। अगर गौर्मेंट में इतनी नाकत है तो उसने डायरेक्ट जो है। अगर आज हर सत्ता में हर जगों पे महराश्ट में बोलो चाहे सेंट्रल में या केंद्रा में उन्हीं की सत्ता है अगर यह बंद करना चाहते है पन्नी तो पूरी तरह से बैंड करना चाहिए कमपनी और ठेकेदारों पे ना कि गरीब लोगों को तंग करना चाहिए चदरपुर से तन्शिल पठान